नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में ANALYSIS करेंगे S J S versus W T S के बीच, जो होगा त्रिपुरा वुमेन्स टी ट्वेंटी का आज का दिन का दूसरा मैच। मैच स्टार्ट होने वाला है साढ़े बारह बजे इंडियन टाइम, क्लियर वेदर रहेगा। इस मैच के रिलेटेड सभी न्यूज़ अपडेट और गाइस इंपॉर्टेंट पंत पिक्स मिलेगा आपको इस वीडियो में। ध्यान से वीडियो अंत तक देखना। लास्ट मैच में ना क्या हुआ था, एस जी एस ने टीम हार के तो आ रहा था, बट एस जी एस उतना भी बुरा टीम नहीं है जितना लास्ट मैच में खेला था। एक सबसे बड़ा रीज़न था लास्ट मैच में इनके जो ओपोनेंट थे ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, बहुत सारे त्रिपुरा का स्टेट लेवल प्लेयर्स था, तो इसी रीज़न से गाइस एस जी एस का परफॉर्मेंस लास्ट मैच में ज़्यादा ही ख़राब हो गया था। बट स्टिल मैं क्या करूँगा पता है आपको, मैं ना एस जी एस को इस मैच में बैक करने वाला हूँ एंड बहुत सारे पंत पिक्स हम लोग एस जी एस से निकालेंगे। इवन जो कैप्टन वाइस कैप्टन बनेगा वो भी आप एस जी एस से बना सकते हो अगर आपको सही में रिस्क लेना है तो। ध्यान से वीडियो अंत तक देखना, पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल में न्यू हो, फर्स्ट टाइम हो तो इस मैच के रिलेटेड और भी अपडेट के लिए और नेक्स्ट मैचेस एक्शन 22 एंड कुबेरा के पिक्स के लिए एमिरेट्स डी ट्वेंटी, साथ ही साथ फिलहाल जो कवरेज चला है नेचर एस एल टी टेन की कवरेज मिलेगा आपको टेलीग्राम पे, तो जुड़ सकते हो टेलीग्राम। इसके लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक ऐड कर दूंगा, लिंक में प्रेस करना है और रिडायरेक्ट होना है टेलीग्राम पे। चाहो तो कमेंट सेक्शन में जो लिंक है उससे भी आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो। तो आता हूँ मैं दोस्तों ANALYSIS में। साढ़े बारह बजे ये मैच स्टार्ट होगा। हंड्रेड रन, अब मैं मानता हूँ कि ना हंड्रेड, हंड्रेड से एक सौ दस है एवरेज स्कोर। अब देखो थर्टी फोर्टी रन अगर एक्स्ट्रा से आ गया ना तो बात अलग है, वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। थर्टी फोर्टी रन एक्स्ट्रा मैं कभी भी एक्सेप्ट ही नहीं कर पाऊँगा और एक्सपेक्ट भी नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। जैसे कि लास्ट मैच जो हुआ था आजकल, लास्ट फर्स्ट डे का सेकेंड मैच, उसमें थर्टी रन एक्स्ट्रा आए थे फर्स्ट इनिंग्स में, थर्टी से भी ज़्यादा शायद। Pitch reports neutral fresh wicket and हाँ स्पिनर्स को ज़रूर गाइस जो डोमेस्टिक सर्किट में हेल्प तो ज़्यादा मिलता है। एस जी एस वुमेन्स अगर देखोगे सुप्रिया दास आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। निकिता देवनाथ, जनता इनको लेना ले, आपको इनको लेके रखना है। स्टेट लेवल एक्सपीरियंस है। लास्ट मैच इग्नोर करो, बारिश हुआ था और बारिश तो नहीं हुआ था, मैच डिले हुआ था, उसके बाद स्टार्ट हुआ और इन्होंने ख़राब बॉलिंग किया था, बट स्टिल मैं इनको बैक करने वाला हूँ। दो प्लेयर सुप्रिया निकिता आ गए हमारे टीम में, तीसरा अश्मिता नाथ, तीनों स्टेट लेवल एक्सपीरियंस है। त्रिपुरा अंडर नाइनटीन के लिए अश्मिता है और निकिता स्टेट लेवल एक्सपीरियंस है। सुप्रिया मस्ट पिक है, डोमेस्टिक में बहुत सारे रन है। तीन पिक आ चुके हैं हमारे पास। चौथा पिक मैं किसको लूँगा, सौरवी रॉय, क्योंकि ये आपको बैटिंग सेक्शन में मिलेंगी, बॉलिंग करेंगी। त्रिपुरा स्टेट लेवल एक्सपीरियंस है। चार प्लेयर आ चुके हैं हमारे पास। फिफ्थ पिक अगर इस टीम से बनाना चाहते हो तो गाइस मैं मानता हूँ पारोमिता चक्रवर्ती, ये भी अंडर नाइनटीन की प्लेयर है, ठीक है, त्रिपुरा के लिए। पांचवा पिक ये रहेंगी और मेरी टीम का डेफिनेटली एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट ये पांच प्लेयर, ठीक है। Opening bowling Sauravi, Ashmita, Nikita. Death में कौन करती है ध्यान देना, निकिता, मामपी, सुलक्षणा डेथ में करते हुए दिख सकती है। मैं अगर बहुत ज़्यादा गलत नहीं लिख रहा हूँ दोस्तों तो इनके आसपास ही डेथ में बॉलिंग हो जाएगा।
सॉरी गाइस, सौरवी, अश्मिता और निकिता आपको डेथ में करते हुए दिखेंगी। मैं थोड़ा सा गलत लिख दिया था, एक्चुअली गलत हो गया था। तो अब देखो सौरवी, अश्मिता, निकिता यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है। क्लियर इंडिकेशन है कि पावर प्ले ऑन डेथ में बॉलिंग करा रहे हैं, मतलब ये तीन ना इस टीम का सबसे भरोसेमंद प्लेयर है। और उनके बाद मैं मानता हूँ पारोमिता चक्रवर्ती भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी आपके लिए, ठीक है। ये चार बॉलर, यहाँ पे आपको चार बॉलर मिलेंगी, साथ ही साथ ये चारों आपको बैटिंग से भी पॉइंट देंगी, खास करके निकिता, अश्मिता, सौरभ भी आपको बैटिंग से भी पॉइंट देंगे, तो इनको छोड़ना नहीं है, रखना है अपनी कंडीशन में। अब देखो डोमेस्टिक में इनका जो ओवरऑल डोमेस्टिक मतलब डोमेस्टिक मतलब इनके क्लब लेवल में रिकॉर्ड जो है, सुप्रिया दास बीस मैच में आठ सौ उन्नीस रन चौहत्तर का एवरेज, बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, मस्ट पिक है। के रियांग कुछ खास नहीं है। अनन्या देवनाथ ये एक अच्छी पिक है, खेलती है तो ट्राई कर सकते हैं हम लोग, बट ये थोड़े से बैटिंग ओरिएंटेड है, मतलब बैट एज बैट बैट्समैन ज़्यादा पॉइंट देंगे आपको, ना कि एज बॉलर और ऑलराउंडर। बट हमें क्या करना है, थोड़ा सा बॉलर के ऊपर भी ध्यान देना है जो बॉलिंग कर लेती है ऐसे वाले पिक, जैसे कि सौरभी, ये त्रिपुरा वुमेन के लिए रिसेंटली तीन एक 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 दो विकेट लेके आ रही थी, तो इंपॉर्टेंट होंगी डेफिनेटली। शिल्पी इग्नोर जस्मीन कौर, ये ग्रैंड लीग में यूज़ करना है तो करो इनको। निकिता भी देखो त्रिपुरा वुमेन के लिए बॉलिंग से अच्छा परफॉर्मेंस है, डोमेस्टिक में डिसेंट परफॉर्मेंस है। चुमकी का कुछ ऐसा है, अश्मिता का भी देखो अंडर नाइनटीन मैंने मेंशन किया, डोमेस्टिक में दो मैच आठ ओवर में छः विकेट। देखो लास्ट में शायद टीम चोक कर गई कर गया था इनका, बट प्लेयर बहुत अच्छी अच्छी है इनके पास। यहाँ से पारोमिता भी चक्रवर्ती भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बिजोया घोष गाइस आपके लिए अगर खेलती है तो अंडर नाइनटीन एक्सपीरियंस है दोस्तों, छोड़ने का कहीं पे भी गलती मत करना, ठीक है। बिजोया घोष और भी कोई प्लेयर ऐड हुआ ना, मैं उनका स्टैट आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो डोंट वरी, आराम से खेल सकते हो। बट विजय घोष खेलते हैं तो भी ट्राई कर सकते हो। डोमेस्टिक में भी छः मैच में नौ विकेट है, पारोमिता का सात मैच में चार important pick. W T S women से ध्यान दो, इनसे ना ये जो है ना मोचरिता देवनाथ, ये बहुत ही अच्छी एक्सपीरियंस वाली प्लेयर है, ये रन बनाएंगी तो टीम चलेगा, अदरवाइज देखो किसी का बहुत ज़्यादा रन है नहीं, ठीक है। ये इनके ऊपर डिपेंडेंट है और विकी से भी पॉइंट देंगी, तो एक सेफ पिक आपके लिए रखना पड़ेगा आपको। अंतरा दास कोई नहीं ले रहा है, बट मैं चार ओवर देख के इनको अपनी टीम में लेना पसंद करूँगा, वन डाउन भी खेलेंगी। एज गौर इंपॉर्टेंट है, चार विकेट निकाली थी लास्ट मैच में। जनता कैप्टन तो बना रहे हैं इनको, बट मैं दो बार चार बार सोचूंगा कैप्टन बनाने से। हाँ चार विकेट इनको मिला था, बट चार विकेट जो था ना ओपोनेंट का, वो चारों विकेट ना बहुत अच्छे बैट्समैन का इनको मिला नहीं। मैं इनसे कोई क्रेडिट नहीं ले रहा हूँ, कोई मैं हो भी नहीं कोई जो इनसे क्रेडिट लूँ, बट हाँ अच्छे बैट्समैन का अगर ये विकेट लेती तो मैं कैप्टन ज़रूर बनाता। बट फिलहाल मैं मानता हूँ एक बार ऑब्जर्व करो एक आधा और मैच, शायद इनको फ़िलहाल आप एक टीम में कैप्टन बनाओ और बैकअप में बिना कैप्टन जाओ। ड्रॉप करने को मैं, मैं नहीं बता रहा हूँ, बट कैप्टन बनाओ एक टीम में और एक में बिना कैप्टन से भी जा सकते हो। मामन के रविदास सेम इशू है, तीन मैच में दो, तीन ओवर में लास्ट मैच में दो विकेट, अट्ठाईस रन था। रुम्पा सर सिंह ट्राई कर सकते हैं हम लोग। चलो आफ्टर टॉस ये मैं कॉल लूँगा, इनको भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हैं। ये ओवर कंप्लीट नहीं कराई थी। प्रियंका ने तीन ओवर में थोड़ा सा पिटाई और पायल नमा का दो विकेट था। स्पेशल बात है, ये आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए दिखी थी तो इंपॉर्टेंट बॉलर हो सकता है। डेथ में अच्छे बैट्समैन कोई रहते नहीं है तो गाइस वहाँ पे विकेट बहुत ज़्यादा और गुच्छे में गिरने के चांसेस रहते हैं। हाँ अक्सर ऐसे बॉलर्स के ओवर कट भी जाते हैं, शायद ये ओवर ही ना डाले, ये भी बात है। वुमेंस क्रिकेट में बहुत होता है कि कोई बॉलर लास्ट मैच में दो विकेट निकाला और अगले मैच में उनको ना बॉलिंग नहीं मिला, ये चीज़ ध्यान देना। ओपनिंग बॉलिंग हीरामणि गौर, प्रियंका और रविदास, डेथ में पायल, हीरामणि और रुम्पा सिंघा करते हुए आपको दिख सकती है। दोस्तों रुम्पा सिंघा मैं बॉल फ़र्स्ट बॉल फ़र्स्ट ज़रूर ट्राई करने वाला हूँ, ये आफ्टर टॉस हम लोग कॉल करने वाले हैं। पास्ट रिकॉर्ड में देखोगे ना त्रिपुरा वुमेन से खेल के आ रही है एम देवनाथ, तो इंपॉर्टेंट डेफिनेटली बन जाती है। विकी से भी पॉइंट देंगी। नवटिया देव वर्मा, अभिधा वर्मन, देखो ज़्यादा कुछ खास इनके रिकॉर्ड लग नहीं रहा है और ये एक्सपीरियंस भी नहीं है स्टेट लेवल में, तो मैं इनके ऊपर अलग से जोड़ नहीं दूंगा और डिफरेंशियल पिक नहीं बनेगा। बट अश्मिता दास सात मैच में पाँच ओवर में दो विकेट है, उतना भी खास नहीं है। हीरामोनी गौर बहुत इंपॉर्टेंट है, रिकॉर्ड देखो तेरह मैच में उन्नीस विकेट है डोमेस्टिक में, अच्छा खासा परफॉर्मेंस है, रख लेंगे। सी मग ग्यारह मैच में ग्यारह विकेट, बट हाँ हीरामोनी गौर स्टेट लेवल एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है। अंतरा दास देखो लास्ट मैच में विकेट लेस थे बट चार ओवर डाले डोमेस्टिक में ना उन्नीस मैच में छब्बीस विकेट है इनका। रन देखो फोर नाइन्टी सिक्स तैंतीस के एवरेज से, ड्रॉप करने का गलती से भी सोचो मत, ग्रैंड लीग में तो कैप्टन भी बना सकते हो। हाँ लास्ट मैच में विकेट लेस है बट इसका मतलब नहीं कि हर रोज़ विकेट लेस जाएंगी। M Ravidas right arm off spin ग्यारह मैच में तेरह विकेट फोर्टी थ्री ओवर में, वेरी डिसेंट रिकॉर्ड है, तो इनको भी अपनी टीम में रखना है अपने टीम में, ठीक है। तमन्ना देवनाथ तीन मैच में पाँच विकेट, ग्रैंड लीग में यूज़ करना है तो करो। प्रियंका दास का अठारह मैच में अठारह विकेट था, लास्ट मैच में थोड़ा सा इनका पिटाई हुआ था तीन सत्ताईस जीरो, बट उतना भी बुरा बॉलर नहीं है, वन साइडेड टीम में ट्राई कर सकते हैं हम लोग। रुम्पा का नौ मैच में जाके पाँच विकेट, ऐसा नहीं कि बहुत हाई नोट्स है डोमेस्टिक में, नौ मैच में केवल पाँच विकेट है, ओवर कट होने के चांसेस है। इनसे बेटर बॉलर मुझे डोमेस्टिक में प्रियंका दास लग रही है, तो अगर आपको सही में रिस्क लेना है तो रुम्पा की जगह प्रियंका के साथ रिस्क ले सकते हो। टी आर रॉय, पायल नमा का डोमेस्टिक में चार मैच में तीन विकेट, ठीक है। कैप्टन पिक्स एज गौर रविदास मेरे हिसाब से पब्लिक पिक बहुत ज़्यादा है। निकिता देवनाथ दोस्तों आपके लिए ना एक बहुत शानदार पिक रहने वाले इस मैच में। ए नाथ बेस्ट पंत है, निकिता एंड ए नाथ, कोई नहीं शायद इनको आपके अपने ड्रॉप करके आए। आप अगर कैप्टन वाइस कैप्टन बनाओगे ना स्मॉल लीग में बैकअप में बनाओ जहाँ पे इन्वेस्टमेंट कम रखोगे, बट ग्रैंड लीग में जरूर बना सकते हो। मिनी जीएल में गाइस पंत होगा। मोचरिता सुप्रिया दास सेफेस्ट है, मोचरिता सुप्रिया दास इसीलिए सेफेस्ट है क्योंकि आपको ना मैंने एक चीज़ नोटिस किया डोमेस्टिक में विकेट कीपर और जो स्टेट लेवल एक्सपीरियंस होते हैं ना वो कुछ ना कुछ रन बना जाते हैं, वो कुछ ना कुछ विकी से पॉइंट दे जाएंगे। तो गैस मैं क्यों ना मैं इन दोनों को कैप वी सी यूज़ करूँ, तो एक टीम मेरा ज़रूर यहाँ पे कैप वी सी जाएगा।
मेरा जो मन है, सबका मन नहीं होता है, जो रिस्क टेकर है उनके लिए ये एक ऑप्शन रहेगा कैप वीसी। और जो चाहते हैं कि नहीं यार इनके ऊपर तो हर मैच में बिलीव कर नहीं सकते कि दो तीन विकेट निकाले, तो उनके लिए ये वाला पिक रहेंगे, ठीक है, कैप वीसी जो सेफ है। मुझे लगता है कि ये दोनों मिला के ना इस मैच में सत्तर पॉइंट तो आपको बिंदास दे देगा। मतलब अगर इन्होंने थर्टी पॉइंट और इनका फोर्टी पॉइंट, मुझे लगता है कि मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है, इनसे फोर्टी पॉइंट्स मिलेंगे ही मिलेंगे, इनसे थर्टी पॉइंट मिलेंगे ही मिलेंगे। तो स्मॉल लीग में सेफ है, बट ग्रैंड लीग है ना, ग्रैंड लीग में यहाँ पे आपको कैप वीसी नहीं जिता पाएगा मुझे लगता है। उनके लिए गाइस आइदर ये कॉम्बिनेशन जो पब्लिक सिलेक्टेड है या फिर ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन आपके लिए बन के आएगा। इस मैच के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि बॉलर ही आपको जीएल जिताएगा, ना कि बैट्समैन। बट स्मॉल लीग के लिए जो सेफ है वो बैट्समैन भी हो सकता है। तो ये रहेगा फिलहाल कॉम्बिनेशन। कोई भी और अपडेट होगा, डेमो टीम होगा, शेयर होगा आपके साथ टेलीग्राम पे, जुड़ जाना आप टेलीग्राम। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। थैंक यू, मिलते हैं मैच टाइम पे।